मतलब बग्गे का तो काम कतई चल ही नहीं सकता है बिना टोंट मारे। का बग्गा, इतना टोंट मारा उसके बाद भी दस हज़ार व्यूज़ नहीं हुए। लग रहा है छोटकन्नी जिज्जी की जो हाल है, अरे मतलब छोटकन्नी जिज्जी की बड़ी बहन के झूठ की दीवानी के वही तुम्हारे होने वाले हाल हैं। ससुराल वालों को टोंट, हमारा घर तो वैसा है, मेरी माँ तो वैसी है, माँ ताला चाबी नहीं लगाती है, हैं बहुरिया के ऊपर कोई वो नहीं है कंट्रोल, बहुरिया जो चाहे जैसे चाहे करे, किसी प्रकार का कोई। और भाई एक लोगों ने तो मज़े लगा दिए, मतलब बौछारों की छड़ी लगा दी। का है, चलो शुरू करते हैं। अरे छड़ी की झड़ी, हाँ जी झड़ी लगा दी। देखो जुबान कहाँ से कहाँ पहुँच गई भाई साहब, छड़ी नहीं, छड़ी तो इनके सबके हाथन में आ जाए तो भाई जिज्जा को लगाए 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 एकदम लाल पीला बनाए दें। झड़ी कौन से शब्द इनके चुभ सकते हैं। हम्म, कुछ लोगों ने कुछ बहुत कटु सत्य बोल दिए हैं जो सत्य इनके दिल जिगर किडनी को आहत कर सकते हैं।
गजब बेइज्जती है।
हमारी प्यारी बग्गी भाभी तो मायके पहुंच गई हैं और वहाँ का हमने देख भी लिया, जो भी वीडियो वीडियो और किचन उचन के बारे में दिखा रही थी। लेकिन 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 भाई बग्गा का तो वैसे आज भी वीडियो आ चुका है, बर्थडे के गिफ्ट्स कौन कौन का का दिया है ऊपर हम बाद में करेंगे वार्तालाप। असल में बग्गे का जो कल वीडियो आया था उसमें कुछ ज़्यादा ही हो चुकी हैं खुराफात, मतलब भाई लोगों ने कुछ पुरानी पुरानी बहुत ज़्यादा पुरानी, मतलब इतने भी ज़्यादा पुरानी नहीं, बस उतनी पुरानी जितनी पुरानी हमारी दीदी की शादी है, छुटकन्नी जिज्जी की, है ना। वैसे वैसे भी लोग बारह तेरह साल से ज़्यादा बड़े हैं नहीं, तो ज़्यादा पुरानी कोई भी बात नहीं हो सकती अगर इनके जन्म की भी बात हम बताएं, है ना, क्योंकि अपने आप को ये लोग छोटे बच्चे ही समझते हैं, छोटे बच्चे ही मानते हैं। खैर कोई बात नहीं। हम्म। वैसे जो आज बात <laughs> खुलेगी या फिर जो आएगी, यूँ सुन के ना हमारी जिज्जी वैसे अभी तक हो सकता है उसने सुन देख लिया हो, और अगर नहीं देखा है मेरे वीडियो के माध्यम से पता चला तो हंड्रेड टेन परसेंट हमारी जिज्जी खौरियाएगी, हैं एकदम से भाई साहब ठुस डस भी लेगी। तो चलो शुरू करते हैं। वैसे जो कल बर्थडे वाला वीडियो था बग्गा का, सबके साथ आके दिया मुझे बर्थडे सरप्राइज़। वैसे ये सब तो हम पहले ही देख चुके हैं सरप्राइज़ वाली कहानी, लेकिन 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 बग्गा का वर्जन रह चुका था। बर्थडे विश भी कौन करता है, हमारी जिज्जी टाइम दिखा है कि, कि देखो रात के बारह बज चुके हैं, मैं और मम्मी बग्गे को विश कर रहे हैं। साथ में बताया जाता है कि भाई मम्मी जी को भी thank you बोलना चाहिए बग्गे को, क्योंकि बग्गे ने इतना ज़्यादा खिलाया पिलाया घुमाया, दुनियादारी से परिचित <laughs> कराया। यार इनकी कहानी तो अलग ही होती है, कमाल है, धोती फाड़ के रुमाल है। माँ बाप भी बच्चों को Thank you बोलने। चलो भाई, अब बोलना पड़ेगा ही, हैं? तो भाई mummy ji thank you thank you बोल दो। और मम्मी जी ने बहुत ऐसी चीज़ें बोली हैं इस वाली वीडियो में, जिससे मम्मी जी ये दिखाना चाहती हैं कि मेरा क्या है, मैं तो ऐसी सास हूँ, ऐसी सास हूँ। और बग्गा ने मौका पाए के चौका मारा है। जी हाँ, फिर से टोंटबाजी की है। और किसको करिए, आप सबको पता है कि इस कुनबावासी के जो फेवरेट लोग हैं वो कौन है। जी हाँ, इनके कागजी रिश्तेदार। तो का हुआ है, किसको टोंटबाजी <laughs> मारी गई है, पूरी बात करेंगे, है ना। लेकिन सबसे पहले कुछ पॉइंट्स हैं जिन पर डिस्कस कर लेते हैं। पहली बात तो इस बात को बार बार प्रूव किया जा रहा है कि नहीं नहीं नहीं, ये सरप्राइज़ था, मैंने तो किसी को कुछ भी नहीं बताया था, ये सरप्राइज़ था। अरे भाई, इतनी सफाइयाँ काहे देनी पड़ रही हैं। उधर बग्गी के वीडियो में भी हमने देख लिया, पर परेतिन नहीं, हाँ परेतिन के भी वीडियो में थोड़ा मोड़ा पता ही चला है ना। लेकिन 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 बार बार एक ही चीज़ पे परेतिन ने फिर से यहाँ पर जानकारी दी बग्गे के वीडियो में कि ना मैंने किसी को कुछ नहीं बताया, हमने बस प्लान कर लिया था, बस इनके आने से थोड़ा पहले मैंने मम्मी को बताया था कि मम्मी आ रहे हैं। भाई सूजी का हलवा जो तुमने खिलाया है, लोगों के मुंह तक सूझ गए हैं, वैसे उन लोगों को भी सूझने चाहिए। बताओ, जब छुटकन्नी जिज्जी को पता था तो यूँ तैयारी है। भाई शर्म आनी चाहिए, लाखों लाखों कमाने वाले, लेकिन जब रिश्तेदार आते हैं तो उनके सामने कुछ चंद चीज़ें इस प्रकार की रख दी जाती हैं। भाई ये तो कभी वो बना लेती हलवा उलवा है, कुछ वैरायटी रखते, जैसे तुम लोग जाते हो वहाँ पूजे जाते हो, अच्छा तुम लड़के वाले हो, हुँ? फिर कहेंगे जी नहीं हम ऐसी हरकतें नहीं करते, हमारे लिए लड़का लड़की वाले कुछ नहीं। लेकिन देखिए आपका कभी कुछ स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं दिखता है दुपट्टा की फैमिली के लिए। ये विगत अभी एक साल हो जाएगा दुपट्टा की शादी को दिसंबर दिसंबर में, है ना। तो भाई मैं यही कहना चाहूँगी कि उसमें आप नाकाम रहे हैं। फ़िलहाल पूरी सफाई दी जाती है इस चीज़ पे कि ये एक सरप्राइज़ प्लान था, ये एक सरप्राइज़ प्लान था। सरप्राइज़ इतने मतलब फीके तो नहीं होते हैं। एटलीस्ट बग्गी के तुम रिटर्न गिफ्ट तो कुछ दियो नहीं, है ना, उसकी माँ को, मतलब जो भी दिया गया था जब वहाँ से आए थे कुकर वुकर लेके, तो यहाँ पर कुछ स्पेशल ही फील करा देती छुटकन्नी मैं तुमसे बात कर रही हूँ, हैं, या उसके लिए भी तुम्हें कुछ सोचना साचना पड़ेगा। बहुत ही वाहियात मुझे लगा ये चीज़ छुटकन्नी की। छुटकन्नी को बिल्कुल सोचना चाहिए, करना चाहिए, लेकिन उसने इस बारे में, इस रिगार्डिंग कुछ भी नहीं किया, बस हलवा और बाकी की चीज़ें। खैर मुद्दे पे आते हैं। मुद्दे की बात ये है, बग्गा हमारा बेचारा बहुत दुखी फील हो रहा था। बग्गे को लग रहा था कि हवा के झोंके की तरह है और चली गई, हालांकि उसका बिल्कुल भी मन नहीं था, वो चाह रही थी कि वो यहीं रह जाए। बग्गा एक चीज़ बोल रहा था कि मम्मी जिस प्रकार से हम यहाँ उसको रखते हैं, कहीं पर उसको ऐसी मौज मस्ती करने को थोड़ी मिलेगी किसी ससुराल में।
अदरवाइज़ कुछ ससुराल ऐसी हैं हुँ? हमारी मम्मी जैसे है कि हम जो बोलते हैं वो मान भी लेती हैं और हम भी मम्मी की बहुत सारी बातें मानते हैं। लेकिन कुछ लोगों के यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ माँ की चलती है, लड़का कुछ कर नहीं सकता बिना अपनी माँ के पूछे, हैं। हमारे घर में ऐसा नहीं होता, इसीलिए बग्गी इतना उतावली रहती यहाँ रहने के लिए। अच्छा सीरियसली ढांट मारना तो सीधे सीधे बोल दो कि हमारे कागजी जिज्जा के यहाँ माँ से पूछे बिना कुछ नहीं हो जाता, होता था। तो एक चीज़ बोल दें, एक चीज़ बताओ, माँ से पूछ के वो गाड़ी ली गई थी, जो एकदम से गाड़ी ली गई थी अपनी बहन की देखी देखा। बहुत सारे ऐसे डिसीजन हैं जिसमें अंकुश की माँ का ज़ीरो योगदान रहा है, ज़ीरो, उनसे कुछ नहीं पूछा गया, लेकिन फिर भी लगातार बार बार इनके द्वारा हमेशा टॉन्ट मारा जाता है और अपने आप को बेस्ट बताया जाता है कि हमारा जो घर है वो बिल्कुल ससुराल वाला मटेरियल है। जैसे कहते हैं कि लड़का <laughs> शादी मटेरियल है या नहीं, बहुरिया जो बहुरिया मटेरियल है या नहीं, ऐसे ये घर इनका कुनबा वासियों का एकदम ससुराल मटेरियल है। सोचो जो बंदी 20-22 साल उस घर में गुजारी है, वो बेचारी यहाँ मतलब पूरे तरीके से रहना चाहती है, वो वहाँ रहना ही नहीं चाहती है। उसका मन करता है कि नहीं मैं बस पंखी आ, मतलब पंख लगाऊं, पंछी बन के यहाँ उड़ के आ जाऊं। हुँ? उसने अपने वीडियो में इतना ज़्यादा बोला, इतना ज़्यादा बोला, लोगों ने क्लास भी लगाई, लेकिन बग्गा यहाँ पर ये दिखाने की कोशिश कर रहा है कि उसका बिल्कुल भी जाने का मन नहीं था, लेकिन आंटी ले गई। तो मैं भी यही कह रही थी, बहन काहे चली गई हो, तुम्हारी सासू ने तुम्हारा मुंह देख लिया। अब बग्गा ने ये भी बोल दिया है कि अब जब उसको आना होगा तब आएगी।
यही नहीं, अभी और सुनिए।
मतलब बग्गे ने स्पष्ट रूप से बोल दिया है कि मैंने उसको बोल दिया है कि तुम अपने भाइयों के साथ चली आना, हम्म भाइयों के साथ चली आओगी, मुझे कोई समस्या नहीं है, मैं लेने नहीं आऊँगा। लेकिन मम्मी का मन नहीं मान रहा था। असल में लास्ट वाले टाइम जब सासू माँ ने पूछा था ना कि मम्मी जी काहे नहीं आई, तो बग्गे ने कहा था कि मजाक मजाक में कि मैंने मैं क्या करूं, अब जब सास ही इसका मुंह नहीं देखना चाहती है, मतलब वही वही काले सावन के उपलक्ष्य में। हालांकि मम्मी जी ने काले सावन को पास में देख लिया, बहुरिया को गले भी लगाया, हम्म आन कैमरा प्यार भी जताया, और मम्मी ने तो भाई साहब मुंह देख लिया। फिर भी ये सारी चीज़ें, तो मम्मी जी को ये था बहुरिया का दोबारा से लेने जाने का मन। बग्गे ने बोल दिया था कि जब हम लेने आएंगे तो मम्मी आएंगे, इसलिए मम्मी सोची वो नाज पीटा बोल रहा है कि अपने भाइयों के साथ चला आएगा, वो चली आएगी और मेरा तो गिफ्ट मारा जाएगा। अब वहाँ जाऊँगी तो जाहिर सी बात है लड़के वाले गिफ्ट लेते हैं ना, देते नहीं हैं, जो कि इन कुनबा वासियों में अगर एक लिफाफा भी शगुन के रूप में दिया गया है तो ऑन कैमरा दिखाया गया कि कोई बात नहीं, हम लड़के वाले होके लड़की की माँ को जो है अपना शगुन दे रहे हैं, हम सब ने देखा है ना। तो मम्मी जी एकदम से इतराए लगी कि नहीं नहीं, तो बग्गा बोला फिर हम लोग चल सकते हैं लेने, हैं चलना है लेने।
वाह बग्गे वाह। <laughs> मतलब मम्मी जी का दिल नहीं मान रहा कि बहुरिया को लेने जाना ही पड़ेगा। बहुरिया को लेने नहीं जाएंगे तो हमारे पैसे कुछ कम हो जाएंगे, कुछ गिफ्ट उफ्ट कम मिलेंगे। जितना शादी में इनका खर्चा हो चुका है बग्गा का, बग्गी का, खासकर लड़की पक्ष का, उतना वैसे लड़की को इधर से काम मिला आज तक हमने पूरा नहीं देखा। हुँ? कुछ चीज़ों को छोड़ के ज्वेलरी के नाम पे बहनों ने कहा दिया है, किसी ने कुछ नहीं देखा। जबकि इनकी लगभग पचास हज़ार रुपये हर महीना कमाई होती है ऊपर, एक लाख के अंदर, कभी कभी एक लाख के ऊपर भी जाती है कमाई। हुँ? तो इन्होंने कहा ज्वेलरी दी, कहा नहीं, लोग पूछते रह गए। अब तमाम लोग कहेंगे लेन देन की बातें काहे कर रहे हो, तो मेरा कहना यही है कि भाई लेन देन की इसलिए बातें कर रहे हैं क्योंकि ये लोग सिर्फ ला जानते हैं, दा नहीं जानते हैं, है ना। तो लेन देन अब अगर है तो करने चाहिए, अभी शादी वादी बार बार थोड़ी होती है। तो इसलिए भाई मैंने याद दिला दिया। अब बताओ तुम, बग्गा को ये सारी चीज़ें याद दिलानी समय समय पे ज़रूरी हैं, क्योंकि वो तो मौका ढूंढता रहता है टॉन्ट मारने के लिए अपनी दीदी के। अच्छा कागजी पति, सिंदूर वाला पति, बिंदी वाला पति, या फिर जौन भी पति मान लो, है ना। तो पहले तो ये बेस्ट ससुराल मटेरियल अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना, कोई दूसरा बोले बग्गा तो समझ में आता, खुद बोल रहे हो कि उसको जितना मस्ती इधर करने को मिलती है उसको कहीं नहीं मिलेगी, इसलिए वो बिल्कुल भी जाना नहीं चाहती थी। मतलब सीरियसली। वैसे कल ये चीज़ किसने कहा था? आ, हाँ छोटी दीदी ने मम्मी से कहा था, मम्मी बधाई हो लड़का हुआ। आज बग मतलब कल के वीडियो में बग्गे ने भी बोल दिया कि मम्मी बधाई हुआ लड़का हुआ है। मम्मी जी ने भी मजाक को कहा कि चलो अब मैं भी एक मजाक कर देती हूँ। बोला परे तीन जा निप्पल उप्पल लेके आ, इसको दूध पिलाते हैं, शीशी ले आ जाके उठा के, लड़का हुआ है। हाँ सीधे सीधे ताइयों पे भी बात हुई कि इनको याद उनको याद, लेकिन तेरी सगी ताई को याद नहीं तेरा जन्म दिवस। अच्छा मुँह बोली ताई को तो याद होगा क्योंकि वो मम्मी की मतलब सुख दुख की साथी रही हैं और मतलब हमेशा उन्होंने मम्मी जी का सपोर्ट किया है। परेतिन का कभी कभी अकेली होती हैं तो वो ताई जी सोने आ जाती हैं। अब चाची जी से लग रहा पूरे तरीके से पत्ता साफ हो चुका है क्योंकि उनको हटाया गया है ना काम से। अब बताया तो ये गया था कि चाची जी बीमार है, पर बीमार इंसान एक दिन होता है दो दिन, मतलब पहले तो ये सब बेशरम लोग उनकी हेल्प करते नहीं थे। इनका कहना था हम किसी को भी काम पे लगाएंगे पैसा तो देना पड़ेगा, इसलिए हमने सोचा क्यों ना अपने परिवार के ही मेंबर को लगा लिया जाए, मतलब काम कराने के बदले में पैसा देंगे। तो अब काम तो कराया नहीं जा रहा है, इसलिए अब चाची को बिल्कुल भी एक रुपया नहीं दिया जा रहा होगा। ये छुटकन्नी जिज्जी नहीं बोला था कि किसी को भी लगाते तो पैसा तो देना ही पड़ता। थोड़ी शर्म करो यार।
क्यों हटा दिया? थोड़ा मोड़ा जो करती थी करने देती, लेकिन दीदी के यूँ दर्द तकलीफ था कि मैं एक बच्चे की माँ हो के अपना सब कुछ मैनेज करती हूँ। अक्सर ये डायलॉग मारती दिख जाती थी जब तक चाची यहाँ काम पे लगी थी। लेकिन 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 जैसे चाची जी हट गई, जिज्जी के ये डायलॉग भी बंद हो गए। पहले काम को लेकर इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा बोला जाता था, पूछो ना। हुँ? मतलब उस हलवे की इतनी चर्चा हो रही, दर्शकों का ही बताएं। बता रही थी कि ये वो वाला हलवा है, वैसे एक हलवा होता है सूजी का जिसमें पानी डाल के खूब पकाया जाता है, और ये सूखा सूखा वाला हलवा है जो प्रसाद में दिया जाता है, माता रानी के कोई भी कार्यक्रम हो तो उसमें दिया जाता है। <laughs> तो बग्गा अपनी सास को और अपने साले को तुम प्रसाद वाला हलवा खिलाए के कितनी बार दिखाओगे, कितनी बार इसके बारे में बोलोगे, व्याकरण व्याख्या करोगे। इसके अलावा भाई बग्गे ने एक चीज़ और करी है, वो का हाँ बग्गे ने करी है ये कि गद्दा मैं अपना सही कर रहा था, इससे पहले परेतिन करती थी बेडशीट चेंज करना, मम्मी करती थी या फिर बग्गी करती थी, लेकिन मुझसे आज गद्दा हिल ही नहीं रहा। अब मुझे समझ में आ रहा है कि कितनी मेहनत करनी पड़ती थी। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं कि लेडीज़ के काम को बिल्कुल भी अप्रिशिएट नहीं करते हैं, हैं मैं करता हूँ। अरे बग्गे <laughs> आ गए ना। हम्म, हमेशा दूसरों को ही तुम्हें टारगेट करना, हमेशा दूसरों को ही बोलना है कि घर के काम को काम नहीं समझा जाता, लोग अपनी बहुरिया को अपने हिसाब से जीने नहीं देते। हमारे मम्मी ने भी बोला, वैसे भी मैं कोई रोक टोक तो नहीं करती हूँ, किसी भी तरीके से नहीं करती हूँ। साथ में बग्गे ने भी बोला हम्म कि हमारे घर में नहीं मम्मी तुम तो वैसे भी नहीं करती हो। हाँ मम्मी बोली कि एक चीज़ कर देते हैं, जैसे फालतू का अगर कुछ वेस्ट होता है तो हमको बुरा लगता है। तो बग्गे ने बोला ये तो सबको बुरा लगता है मम्मी, इसमें तुम कोई ऐसी बात नहीं करती हो, तुम बहुत ही प्यारी मम्मी हो, इतनी ज़्यादा अच्छी मम्मी हो कि का ही बताएं। और पैसे की बात भी हो रही थी, मम्मी जी कह रही थी कि जाओ चले जाओ, तुम ही हम लोग ले आते हैं। तो बग्गे ने कहा लेकिन फिर मम्मी आप शर्तें हार जाओगी। फिर बग्गे को याद दिलाना पड़ा कि तुमने बोला था लाख डेढ़ लाख वाली, वैसे तुम लाख की बात बग्गे करे और डेढ़ लाख की बात हुई थी। तो मम्मी बोली वो तो आई थी वैसे भी। फिर बोली नहीं नहीं, बग्गा का भी अपना वो था कि पैसा तो अपने पास आएगा। मम्मी जी ने फिर एक डायलॉग मारा कि तेरी माँ ऐसी थोड़ी है कि कुंडी लगावे ताला लगावे, जो कुछ है तुम्हारे लोगन का है, अब ऐसा कुछ तो हम कर नहीं रहे। हम्म वैसे बग्गे ने एक चीज़ और बोली कि अमरूद दे के हम सबने सबको खुश कर दिया, पूरा गांव मोहल्ला ससुराल, मतलब ससुराल तक भाई अमरूद गवा है। और लोगों ने भी इस अमरूद को लेके भर भर के भर भर के कमेंट किया है। हुँ? और एक चीज़ और है जो कि मुझे बेहद पसंद है कहनी, है ना, भाई अब कह ही देते हैं, इनवाइट किया तभी बर्थडे पे वाईफाई, इनवाइट किया तभी बर्थडे पे वाईफाई, है ना। परेतिन ने इनवाइट किया तभी बर्थडे पे बग्गी आई, वरना प्रीतो को तो अंकुश ने इनवाइट नहीं किया था। <laughs> जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। बग्गी ने प्लान बनाया था कि मेरा हस्बैंड सबको, वैसे परेतिन का वीडियो याद आ गया मुझे, हाँ, जिसमें परेतिन ने क्या बोला था याद आया आपको? हम्म, कि मुझे बुलाया नहीं गया, इनवाइट नहीं किया गया, इसलिए मैं अपनी पति के बर्थडे पे नहीं गई। तो लोगों ने उस चीज़ का भी मज़ा ले लिया कि भाई परेतिन तो उसको इनवाइट नहीं किया गया था, इसलिए अपने पति के पहले बर्थडे पे, शादी का पहला बर्थडे, सोच लीजिए कितना इगोस्टिक औरत थी ये। और मतलब यार ऐसे में लोग सरप्राइज प्लान करते हैं, जिस प्रकार से बग्गी ने प्लान किया और अपनी माँ को भी लेके आई, अपने भाई को भी लेके आई। लेकिन मैडम को कहा चाहिए था, मैडम तो अपने ईगो के बिल्डिंग पे बैठी थी कि मुझे पहले कोई बुलाए, सास बोले कि आओ अपने पति के बर्थडे में मैं तुम्हें इनवाइट करूँ, या फिर ननद बोले, या फिर भाई जिसका बर्थडे वही कहे कि हे प्रियतमा आइए मेरा बर्थडे है, उसको स्पेशल बनाइए। याद आया आपको? याद आ ही गया होगा। इस प्रकार की सोच रखने वाले। हम्म प्लीज़ अंकुश को बड़ी बड़ी बातें कि खुद तो बीवी की कमाई <laughs> खाते हो, कर्मा इस बैक। लो भाई साहब, हाँ जी, बग्गे ने खूब कहा था ankush agnihotri की कि मेरे बहन के नाम का खाता है, बहुत ही ज़्यादा। तो लोग भर भर के यहाँ पर प्यार दे रहे हैं। हम्म? जिस घर में सिर्फ मम्मी की चलती है, बच्चों की नहीं चलती, वहीं पर जेल जैसी फीलिंग आती है। ओफो, बग्गे ने कहा हाँ सही बात। ओ my God, मतलब तरु वाले और बग्गे मिलकर टारगेट करना बंद नहीं करेंगे ankush agnihotri की फैमिली की, और खासकर उनकी माँ को। मतलब बहन तो बहन, यहाँ पर बग्गा और उसकी माँ, और माँ ने भी तो बोल दिया कि कौन सा मैं ताला चाबी लगा के रखती हूँ। वैसे तो आप सबको पता है कि किस प्रकार से किसको टारगेट किया जा रहा है, ताला चाबी और बाकी की बातें समझदार के लिए होशियार, मतलब समझदार के लिए इशारा ही काफ़ी। ये तो टाइटल भी रख चुकी है हमारी जिज्जी। हम्म तो आपने ससुराल तक अमरूद दहेज में पहुंचा ही दिए। दहे दहे अम, अमरूद दे के कौन विदा करता है यार। <laughs> बग्गे लोग करते हैं, कुनबावासी करते हैं, आप ऐसे क्यों बोल रहे हैं? हालांकि तुरंत तुरंत लोग कमेंट भी डिलीट कर रहे हैं कि ऐसे कैसे कमेंट रखेंगे, इनको डिलीट किया जाएगा, जानबूझ के कमेंट डिलीट किए जा रहे हैं। मैं बस यही कहना चाहूँगी कि साम दाम दंड भेद जो तुम अपनाए रहे हो, बस ये सब रहने दो। हुँ? और एक ज्ञान देने को लेकर जो बग्गे ने बड़ी बड़ी बातें बोली थी, उस पर एक जनता ने, मतलब एक सब्सक्राइबर ने कुछ अच्छी बात लिख दी है जो कि आपके कान तक पहुंचनी चाहिए। हुँ? तुम्हारे घर में सब ज्ञान देते हैं, पर अपनी बहनों के लिए भी कुछ ज्ञान दो ताकि उनके घर बसे, बड़ी ने तो जेठानी का जीना हराम किया है, छोटी ने तो भाई वाइटी पर ही आग लगा दी है, कितना गंदा बोलती है अपने ससुराल वालों को। <laughs> ससुराल वालों को नहीं, सब्सक्राइबर्स को भी अब बोलती है कि तेरे साथ ऐसा होगा तो पता चलेगा। और अपने ननद के बारे में तो क्या ही बोल रखी है भाई, बहुत ही घटिया, बहुत ही वाहियात। ऐसी लड़कियां अगर दो चार और हो जाएं तो फिर आतंक छा जाएगा, बांग्लादेश जैसा हाल अपने इंडिया में हो जाएगा, यही लोगों के द्वारा किया जाएगा। हम्म तो इस प्रकार से जो चीज़ें चली हैं, जो चीज़ें की गई हैं, सबको पता चल ही गया है। सौ की सीधी बात, नक्को बकवास बग्गा, अब तुम टारगेट पे किसको किसको ले रहे हो। थोड़ा इतिहास अगर पीछे जाओ, उसका थोड़ा सोच समझ के देख दुख लियो, पता चल जाएगा कि कितना कितना प्रतिशत आपकी बहन ने किया था। हुँ? उसका एक परसेंट भी अगर उधर से किया गया होता तो आज हालात जज्बात कुछ और होते। हाँ, मैं ये भी कहती हूँ कि जितना उन सबको बदनाम करने के लिए आपकी पूरी फैमिली लगी पड़ी रही जब से परेती इधर आई, काश कि तुम लोगों ने जोड़ने के लिए सोचा होता, टोंट ना मार के चीज़ों को सही करने के लिए सोचा होता, तो शायद आपके कागजी जीजा और आपकी परेती दीदी दोनों साथ में होते। इस प्रकार से टोंटबाजी आप लोगों ने सब कुछ बिगाड़ के रख दिया है। चलिए जी, अभी के लिए इतना ही। अब गिफ्ट उफट आए हैं, वो गिफ्ट वाला वीडियो बाद में मैं देखूंगी, तब देखूंगी किसके कहाँ कहाँ से कितने कितने गिफ्ट आए हैं।